नमस्कार, एक बार स्वागत करते हैं आपका फिर से। आपको मैं बता दूं कि आज हम लोग बात करने वाले हैं कि यूनिक टॉपिक पे, एक थोड़ा सा अलग टॉपिक है जिसका नाम है हमारा Web Address. क्या होता है Web Address की बात हम लोग करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हमारे वर्ल्ड में कंप्यूटर्स एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। क्या होते हैं? एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं थ्रू इंटरनेट। किसके थ्रू होते हैं? इंटरनेट के थ्रू हमारे कनेक्ट होते हैं। और सबके अलग-अलग यूनिक एड्रेस होते हैं, सबके अलग-अलग URL होते हैं, सबके अलग-अलग IP address होते हैं। तो मतलब क्या हुआ, every computer connected to the internet at has a unique classes. सबके अलग-अलग क्लास भी होते हैं। हम बताएं आप लोगों को, एक निश्चित Website बनाने के लिए, ध्यान से हमारी बात समझिएगा, एक निश्चित Website बनाने के लिए हमें किस चीज की जरूरत पड़ती है? अगर हम एक Website बनाएं तो हमें किस चीज की जरूरत पड़ती है? डोमेन प्लस होस्टिंग की, डोमेन प्लस होस्ट की जरूरत पड़ती है। और आप लोगों को पता है कि एक साथ में हम लोग डोमेन और होस्ट को यूज करके लास्ट में जो यूज होते हैं उसको हम लोग होस्ट कहते हैं, मींस गूगल डॉट कॉम। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं इसी के बारे में, पूरा कंप्लीट चैप्टर Web Address का पढ़ेंगे। बस आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। मैं ratnakar upadhyay एक बार स्वागत करता हूं आपका uniqueonlineguru चैनल में। चलिए हम लोग कुछ अच्छा सीखते हैं। तो हम लोग क्या बात करने वाले हैं, Website जो होता है वो डोमेन प्लस होस्ट से होता है। Domain Name हम लोग परचेस करते हैं और होस्ट हमें मिलता है उसी के साथ। जैसे आप लोगों ने देखा होगा, फॉर एग्जांपल की अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है, अगर हम लोग फॉर एग्जांपल की बात करें तो W W W dot Google dot com, Google dot com हुआ। अब ये हमारा क्या है, डोमेन है, लेकिन ये हमारा होस्ट है। क्या है? हमारा होस्ट है। तो ये अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग इसकी एक लिस्ट होती है जिससे हम एड्रेसिंग का सिस्टम पहचानते हैं। सम लिस्ट होते हैं लेटर के जिससे हम लोग एड्रेसिंग का सिस्टम पहचानते हैं। तो चलिए हम लोग उस लिस्ट की बात कर लेते हैं थोड़ा सा आप लोगों की जानकारी के लिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस कंपटीशन लेवल पे की बात करें, computer लेवल की बात करें, किसी की बात करें तो वो बनते रहते हैं। सबसे पहले लगता है डॉट सी ओ। क्या लगता है? डॉट सी ओ। अब सी ओ का क्या मतलब होता है? जैसे कभी-कभी लगता है ना Google dot C O, user dot C O, तो सी ओ का मतलब होता है कंपनी। क्या होता है? कंपनी। सी ओ का मतलब होता है कंपनी, मतलब वो किसी कंपनी का पहचान बता रहा है कि ये कोई कंपनी है। अगर हम बात करें डॉट कॉम की, किसकी बात कर लें? डॉट कॉम की अगर हम बात कर लें तो डॉट कॉम क्या होता है?
डॉट कॉम तो आपने कई बार सुना होगा, इसके बारे में जाना होगा कि डॉट कॉम क्या होता है, कैसे होता है, ये क्या मतलब हर जगह गूगल डॉट कॉम होता है। तो ये यहां पे होता है कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन, कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन, यानी मतलब क्या हुआ कि ये हमारा जो है कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन होता है जो इसकी पहचान होता था। मीन्स या अगर डॉट कॉम कहीं पे लिखा हुआ तो आप ये समझ लीजिए कि वो कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है। अगर मैं बात कर लूं डॉट ई डी यू की, किसकी बात कर लूं, डॉट ई डी यू की बात कर लूं, तो ई डी यू मतलब क्या होता है, आप लोगों को पता है कि ई डी यू जो हमारा क्या एक्सटेंशन नेम है एजुकेशन का। तो ई डी यू में हम लोग क्या पहचानते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस। इस तरीके से हमारे जो कुछ होते हैं ऐसे ही हम लोग क्या करते हैं, उस लिस्ट को डिफाइन करते हैं। अब इसी तरीके से अगर हम इन्फो की बात कर लें, बहुत जगह पे दिया होता है क्या, इन्फो, इन्फो दिया होता है कि नहीं दिया होता है, जैसे dot info, dot info, dot info करके, तो वो समझ लीजिए कि वो एक ऐसी Website है जो इंफॉर्मेशन देती है। क्या करती है, एक इंफॉर्मेशन देती है, इंफॉर्मेशन डोनेट करती है, वो होता है। इसके बाद डॉट नेट भी बहुत जगह आते हैं, आप लोगों ने सुना होगा कि dot net, Google dot net, user dot net, ये डॉट नेट, फलान ढेकान डॉट नेट। तो ये आप समझिए कि वो जो डॉट नेट लगा हुआ है वो कोई नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन होता है। क्या होता है, नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन होता है। वो उसकी पहचान बताता है कि क्या है वो नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद आता है डॉट जी ओ वी। अब आप लोगों को जी ओ वी का मतलब तो पता है कि हमारा जी ओ का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, यानी कि सरकारी संस्थान जो होते हैं वो होते हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होते हैं। अब गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को डिफाइन करने के लिए जीओ का हम लोग प्रयोग करते हैं। एक हमारा लास्ट बचता है डॉट ओ आर जी। अब ओ आर जी का भी नाम आपने सुना, क्योंकि ओ आर जी बहुत, अ, हमारा जो है बहुत पॉपुलर नेम है, जैसे ऑर्गेनाइजेशन, जैसे हमारे चैरिटी वाले यूज करते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन। क्या कहते हैं, नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन। तो इस तरीके से हमारी कुछ लिस्ट डिफाइन होती है, किसकी, some list of letter addressing system. इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, सम लिस्ट ऑफ, क्या कह सकते हैं हम लोग, some list of letter addressing system, letter addressing system इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, some list of letter addressing system. तो ये हमारा कंप्लीट Web Address हो गया। इसके बाद हम लोग बात करेंगे दूसरे वीडियो में, कुछ चर्चाएं करेंगे, इंटरनेट के और सारे चैप्टर्स हैं। तो ये हमारा क्या है, लिस्ट ऑफ एड्रेसिंग सिस्टम है, जिसके बारे में हम लोगों ने जान लिया। अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना है, कुछ भी क-, बताना है, कुछ अगर कमी रह गई हो तो आप लोग कमेंट जरूर करिए, और कमेंट करने के बाद हम आपके रिप्लाई जरूर देंगे। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।